परिचय। राशि के चाचा की तबीयत सही नहीं है। राशि के पिताजी उन्हें पास के अस्पताल ले जाते हैं। डॉक्टर उन्हें कुछ दवाइयां खाने की सलाह देता है। राशि के पिताजी अपने घर के पास के दवा विक्रेता से उन दवाओं को ले आते हैं। इस अध्याय में आप अपने पड़ोस के विषय में जानेंगे। आओ सीखें। डाकघर और बाजार से होने वाले लाभों की सूची बनाना। बैंक और अस्पताल के उपयोगों का वर्णन करना। दमकल केंद्र और पुलिस थाने से होने वाले लाभों की चर्चा करना। बस स्टॉप, रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डे से होने वाले लाभों की सूची बनाना। डाकघर। इस इमारत को देखें। ये एक डाकघर है। लोग यहाँ से स्टाम्प खरीदते हैं तथा अपने पत्रों को भेजते हैं। वे अपने पत्रों को पोस्ट बॉक्स में डालते हैं। डाकिया इन पत्रों का संग्रह करके इन्हें बांटते हैं। बाजार। ये एक बाजार है। इसमें विभिन्न दुकानें जैसे कि किराना स्टोर, बेकरी, कपड़ों की दुकान, दवा की दुकान, फर्नीचर की दुकान, जूते की दुकान और अन्य दुकानें भी हैं। लोग यहाँ से अपनी आवश्यकताओं के अनुसार चावल, गेहूँ, केक, बिस्कुट, कपड़े, दवाइयाँ, मेज, कुर्सियाँ, जूते आदि खरीदते हैं। बैंक। ये एक बैंक है। लोग अपने धन को सुरक्षित रखने के लिए उसे बैंक में जमा करते हैं। आवश्यकता पड़ने पर वे एटीएम से इसे निकाल सकते हैं। अस्पताल। बच्चों, इस इमारत को देखें। ये एक अस्पताल है। जब लोग बीमार होते हैं और जब उन्हें उपचार की आवश्यकता होती है, तब वे अस्पताल जाते हैं। इस प्रकार के बीमार लोगों को मरीज कहते हैं। अस्पताल में डॉक्टर मरीजों का उपचार करते हैं। नर्स और आगंतुक उनको जल्दी से ठीक होने में उनकी सहायता करते हैं। आओ खेलें। सही विकल्प को उठाकर उसके संबंधित चित्र के ऊपर दिए हुए बक्से में रखें। दमकल केंद्र।
इस इमारत को देखिए। ये एक दमकल केंद्र है, यानी फायर स्टेशन है। इसके बाहर कुछ लाल रंग की गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। ये फायर इंजन हैं। फायर स्टेशन के लोग फायर इंजन की सहायता से आग पर काबू पाते हैं। उन्हें अग्नि सेनानी यानी फायर फाइटर कहते हैं। वे आग में फंसे हुए लोगों को बचाते हैं। अग्नि सेनानियों का दल फायर ब्रिगेड कहलाता है। पुलिस थाना। ये एक पुलिस थाना है। जो लोग पुलिस थाने में काम करते हैं, उन्हें पुलिसकर्मी कहते हैं। वे नियम और कानून का संतुलन बनवाते हैं। वे चोरों को पकड़ते हैं और अपराधों पर काबू रखते हैं। वे नियम तोड़ने वालों को सजा देते हैं। बस स्टॉप, रेलवे स्टेशन, हवाई अड्डा। बच्चों, अब इन तीन इमारतों को देखिए। ये एक बस स्टॉप है। ये एक रेलवे स्टेशन है और ये एक हवाई अड्डा यानी एयरपोर्ट है। लोग बस, रेल और हवाई जहाज़ की सहायता से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं। पास की जगहों पर जाने के लिए हम लोग बस का प्रयोग करते हैं। दूर की जगहों पर जाने के लिए हम लोग रेल और हवाई जहाज़ का प्रयोग करते हैं। हम बस स्टॉप से बस में बैठते हैं। हम रेलवे स्टेशन से रेल में बैठते हैं। हवाई जहाज़ में बैठने के लिए हम लोग हवाई अड्डे जाते हैं। हमने क्या चर्चा की? डाकघर द्वारा लोग पत्रों को प्राप्त करते और भेजते हैं। लोग बाज़ार से अपनी आवश्यकता का सामान खरीदते हैं। डॉक्टर मरीजों का उपचार अस्पतालों में करते हैं। लोग अपने धन को सुरक्षित रखने के लिए उसे बैंक में जमा करते हैं। लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए बस, रेल और हवाई जहाज़ का प्रयोग करते हैं। फायर ब्रिगेड आग में फंसे हुए लोगों को बचाते हैं। पुलिसकर्मी नियम और कानून का संतुलन बनवाते।